गाज़ेपुर जनपत में लगातार करोना मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। शुक्रवार की सुबह जिले में साथ और करोना मरीज मिलने से प्रशासन समेथ लोगों में हलकंप मच गया है। अब इसके बाद गाजी पुर्जिले में अक्टिव केसेस की संख्या आठ से बढ़कर 15 हो गई है करोना पॉस्ट्री मरीजों की जानकारी होते ही प्रशासन अक्शन में आ गया है और सम्मंधित काओं को पूरी तरह से सील कर दिया गया है मेडिकल टीम अब इन संक्रमितों को उपचार के लिए वारना सिस्थित दीन दियाल अस्पताल ले जाने के तैयारियों में चुट गई है गाजीपुर में लगातार करोना मरीजों के संख्या में बढ़ोतरी हो रही है जिससे लोगों में भी भाय का माहौल बना हुआ है मुंबई से जनपत के विभिन ब्लॉकों में तीन से चार दिन पूर्व आये प्रवासी लगातार करोना पॉजटिव मिल रहे हैं बता दें कि बिरुनो ब्लॉक के गोपालपुर गाउं में एक महिला समेथ पांच लोग मनिहारी के भर्धना गाउं में एक वजखनिया के विखंपुर गाउं में आया एक प्रवासी करोना संक्रमित मिला करोना संक्रमित के मिलने की पुष्टी नोडल अधिकारी डॉक्टर उमेश कुमार ने की है जिसके बाद अब जिले में कुल संक्रमितों की संख्या 21 हो गई है जिन में से 6 ठीक भी हो चुके हैं गाजेपुर की ऐसे ही खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं जिसे हम आप तक ऐसे ही खबरों को पहुचाते रहें